जल्दी जल्दी खाल निकाल नहीं उड़के बड़ में अधला भी नी ये खालियो खालियो दिनने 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 ये खालियो खालियो पेड़ भरिगा दमक्का दिनने दिनने ये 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 डम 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 डिगा डिगा मौसम भीगा भीगा डम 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 डिगा डिगा मौसम भीगा भीगा का होई गा का होई गा अंगूर लंगूर अंगूर काया हुईगा आए है का राजा आए है का कै आए है चैटर मतर चलो उदर जाओ ममिक पास चैटर मतर ठीक ये चली गए देखो कैसा हलो दिदी ये देखो अपने जो ममी के लिए बेचा था वो ममी ओड़के रखी हुई है कैसा लग रहा है ममी के उपर कमेंट बाक्स में जरूर बताना साल इसलिए ममी ओड़ती नहीं थी कि यहाँ पर मिट्टी और बहुत लगती है तो खेत वेट का काम करती है घर का करती है तो इन्होंने उसको संभाल के बक्सा के अंदर रखा था क्योंकि जल्दी से गंदा ना हो यह देखो यह दोनों साल है यह हमारी बनारस वाली अंटी ने ममी के लिए सॉल भेजा था ममी ओड के बैठी है डलाइया बिनी जा रही है बनाई जा रही है आज चार दिन के बाद चार दिन चौथा दिन है हमारे यह दोब खुल गई है यह देखो थोड़ा थोड़ा धोब खुली हुई है सूरज निकले हैं ममी है बैठी है डलाइया बिन रही है बना रही है फ्रूट अंगूर खा रही है और बनारस वाली अंटी का सॉल ओड के अराम से बैठी है यह नए सॉल जब नया इटम आता है तो उसको उसको बांध वांध के रख लेती हैं बक्सा के अंदर बोलती है नया आया है कभी इसको ओड़ूंगी कभी पहनूंगी बोलती रहती है कि मिट्टी लग जाती है काम करते हैं खेत का काम करते हैं कहीं पर भी बैड़ जाते हैं ताकि गंदा नहों इसलिए उसको मम्मी रख देती हैं ओड बेड़ के बांध के बकसा के अंदर तो अंटी ने बोला था कि मम्मी से पूछो साल पसंद नहीं है क्या और मम्मी इसे बोलो ओड के दिखाएं कैसा लग रहा है तो मम्मी से पूछते हैं साल कैसा है कई मम्मी बढ़िया है बहुत अच्छा है कि बहुत बढ़िया है बहुत पसंद है यह नहीं हमारे होता है सर्पत कहीं कहीं पतील उसको बोलते हैं पतावर बोलते हैं तो उसी कड़ लईये भी नहीं जा रही बल्ला इनको बोलते हैं क्या बल्ला बल्ला का मतलब है जो सर्पत होता है जिसका हमारे हाँ कांसा कुसी ये च्छपर इसी का है वो और क्या बोलते हैं च्छपर हम कुछ बो बोल गए हम यह बोलने जा रहा है थे कि आज याद नहीं आ रहा है वाई वीडियो कैसी लगी है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना जिन लोगों ने सस्क्राइब नहीं किया है कर पर हमारी चैनल को सस्क्राइब कर लेना गाउं से रिलेटेड सोसल वर्किंग और इसी अच्छे अच्छे व्लोग के साथ साथ मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंचे बारत नमस्कार गुडबाई ये है हमारी रानी बैठी है छट पे इन्होंने संत्रा खा लिया है और ये जो है गुमती रहती है पूरे छट पे पूरे गाउं में हर जगे देखो पेट कितना निकला है सिर्फ खा खा के पेट निकला है और कुछ नहीं है इसके पेट में क्योंकि राजा इसके पास आता है तो ये भाग जाती है डर के क्योंकि इसको दो तीन बार काड़ चुके है ना बंदर तो इसलिए डर के चली जाती है लेकिन रहती राजा के पीछे-पीछे ही और तीन आज तो चौथा दिन है आज थोड़ा-थोड़ा दोब खुली है यह दखो सूरज भी थोड़ा सा रोशनी मार रहे है और यह है हमारी दिनने-दिनने घूम रही है पूरे छट पे अब देखो चली गई एक जगा रुकते ही नहीं डमक का यह यह अब यहां से बैट के पता क्या देखेगी यह नजारा देखेगी यह देखो अभी दिखाते हैं अब को पूरा नजारा यहां से बैट के यह देखती है यह नजारा इधर से बंदर आने का चांस रहता है राजा लोग आते हैं तो इधर से ही आते हैं यह देखो इधर से एक लोग उपर बैठे भी हैं अब यह आ रहा है दूसरा बंदर एक आ रहा है दूस्ट रानी चली गई वो नीचे वो बैठी है हमारी रानी रानी का मतलब ये है कि ये हर जगा जाती है हर जगा गूमती रहती है जिसके घर में होता उसके घर में चली जाती बैठी रहती है वो है हमारा पिल्लू वो है हमारे फादर हमारे पापा और ये है हमारी डमक का और वो इनके बैठे हुए आसिक उपर ये आ रही हमारे पास कि यह आ गई लेकिन एक बंदर है इधर साइड में है पीछे तो उसको यह डरती रहती है देखती रहती है कि देखो इनका बैटने का स्टाइल तो देखो कैसा लटकी परी है ये ये रेलिंग पर चल रहे है ये भाईया हमाने तो बड़ी डेल लागा थी आ रहा है राजा आ रहा है वह पीछे वह है वह हुआ इनका काम है घुमना ये चली चली मैं चली खालिओ एक संत्राली हिन चल देएन और इनके आसिक भी हुआ उपर बैट है राणी के राजा देखो वो राजा इसको दोड़ता नहीं है इसको काड़ता भी नहीं है इसको कुछ नहीं बोलता लेकिन जो बंदर है वो इसी के पीछे-पीछे रहते हैं इसको दोड़ा लेते हैं कल तो बारिस में भागते भागते ये चली गई थी उधर साइड वो जहाँ पे रोड है उसके उधर चली गई थी जहाँ गाडिया चल रही है वहाँ चली गई थी रानी तो भागते भागते आई इसको दो तीन बंदर जंगली बंदर वो दोड़ा लिये थे राजत उपर है कया है दिन्ने दिन्नी दिन्ने दिन्ने ये बैठें यहां और वो बैठें वहां